और आप भी अगर उद्गाटन करवाना है तो मैं एक बात करना साथ हूँ कि भी एक बार फिर करवा लो अब जो परिवेंद मंत्री हैं मुल्चन जणमा वो राम्बिला सर्मा के समधी हैं और वो ये मानगे चलो कि एक दो मेंने में अक्सर मेंड़ उनके निवास्तान पर आत करते हैं तो आप यह मामला क्यों अटका रख्या है मेहंद्रगण के अंदर सब डिपो का मुद्धा आजकल वैसे भी गर्माया हुआ है और वैसे भी अगर हम बात्चित करें तो पिछले बेड़ साल से बवन तयार है लेकिन उल्गाटन नहीं हो क्या करें देखो समसेर सब डिपो का जो मामला है ना यह मतलब बहुत पुराना मुद्ध है हमारे मेहंद्र के लिए और इसको लेकर समय समय पर समय समय पर जैसे इसके कभी शिल्दानास कर देना कभी सुभारम कर देना कभी उद्गाटन कर देना इस परकार के कारेकरम जोना होते रहे हैं और हर बार होना एक ही खबर लगाए जाती है कि अब सब्डिपो बनकर त्यार हो जाएगा और इस परकार से लोगों को सुई धाय मिलेंगी और पिछले ये मान के चलो आप दो जार तेरा से ये मामला चले हुए यह जो सरकार है मनौरलाल पार्ट टू इससे पहले जो कॉंग्रेस की सरका थी जब ये कारेकरम सुरू हुआ था और उसमें इस सब्डिपो के लिए लग बगए साड़े बारा करोड़ उपार के आसपास जो ना मनौरी मिली थी उसमें जो अब जो यहां के वरतमान विदाये गए वो उसमें इसी डिपार्टमेंट के परिवान सची होते थे और उसी दोरान जो ये पैसा मंजूर हुआ था ये यहां से मवात के लिए वापिस जो ने रिफन्ट हो गया था और मेवात का जो ना इस उसी पैसे से वापिस रिपंडों को बनाया गया था और 2014 में जो हुए कॉंग्रेस की सरकार चलिए उनका कारेकाल पूरा हो गया यानि ये उस कारेकाल में पैसे आने के बाद में भी इसका सरुवात नहीं हो पाई अब बात आती है कि जो वरतमान सरकार है इसके कारेकाल की और पूरो जो मंतरी थी हमारे सिक्षिया मंतरी रामिलाशर्मा तो उसमें इसका स्लसला दोबारा से शुरू हुआ कि इस सब्डिपो को दोबारा से जो ना सरकार ने अपने पैनल पे लिया जब पहली बार 9 अपरेल 2006 को मुख्यमंत्री हमारी सबजी मंडी में जो यहां रेली हुई उसमें आए तो उन्होंने इस सब डिपो का दोबारा से शिल्हनास किया उसके परमान मैं आपको दे दूँँगा दोबारा फिर इसका काम नहीं हो पाया दो साल के बाद में 21 जुलाई 2018 को फिर मुख्यमंत्री एक बाजरा रेली केरके एक रेली यहां पर होई और उसमें दोबारा से इसको फिर जो ना इसका सिल्हनास फिर कर दिया गया उसके दो मतलब एक डिड़ साल बीच जाना के बाद में भी फिर इसका काम सिल्हनास नहीं हो पाया और 24 फरवरी 2019 को मुख्यमंत्री जो आई-म्टी का उद घाटन करने के लिए आये थे जिसकी भी आज तक सिर्वात नहीं हो पाई है उस दोराण भी इसका मुंख्यमंत्र निसका फिर सिल्हनास कर दिया यानि तीन वार मुख्यमंत्र निसका वद्यविक्त रूप से, उफिशल रूप से इसका सिल्हनास किया अब बात उसी सरकार में काम फिर नहीं श्रू हो पाया मतलब तीन बार से लनास किया लेकिन काम स्टार्ट नहीं हो पाया उसके बाद में क्या हुआ कि 2019 का जो विदानस्वा चुनाओ था वो बिल्कुल नजदीक आ गया और 22 जुलाई 2019 को जो परिवेन मंत्र दी है सर्द पौवार जी वो महिंडरगड में भाज़पा का एक कारिक्रम था जो जिसमें मंत्रियों के अलग अलग जो उनने विदानस्वां में डूटी लगाई थी जाने के लिए तो सहम यहाँ आए तो मीडिया के साथियों ने जैसे उनसे इस स्वाल किया कि जी आप सहम जो होना परिवन मंत्री हो को कि कभी भी किसी कभी शिला ना सोता है उन्होंने थोड़ा सा ऐसे ही जवाब दिया कि भी समय लग जाता है काम करेंगे जैसे जल्दी करेंगे लेकिन उसके कुछ गंटों के बाद में प्रोफेसर राम्बिला सरमा जो उस समय के मंतरी थी उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस दुबारा से बुलाई और उन्होंने का कि कल सुबह दस बजें सब डिपो का वीडियो एक प्रोफ से नारियल पोड़कर इसका सुवारम किया जाएगा उसके नेक्स्ट दे जो पत्थर सबजी मंडी में मतलब एक किलोमेटर दूर था इसके उद्गाटन का तीन साल तीन मैने के बाद में उस पत्थर को वह आप शायद अब भी होगा वहाँ उन्हें एक लाइव वीडियो में भी दिखाया था उसको वहाँ एक किलोमेटर तीन साल तीन मैने के बार ट्रांस्पर किया गया और इस चीज के भी परमाण आप दे दूँगा कि उस समय के परियोयन मेंत्री ने इसका विद्वेत रूप से सुभारम किया 22 दुलाई को और उन्होंने का कि अब मेहनरेगर जो समाने बस्टेंड है यह समाने बस्टेंड नहोंकर अब इसको सब डिपो गाज़ होना दरजा दे दिया गया है और एक दो बसों पर उस समय पैंट करवा कर सब डिपो मेंडरेड लिख्या गया उसके भी मैं आपको परमाण दूँगा उसको विदिवत रूप से उन्होंने सुभारम किया और जब सब डिपो बन जाता है तो टीम यानि ट्रेवल मेनेजर की वानिप्ति होती है तो उन्होंने उस समय अपने वियान में यह गा था कि जो रित्तु सर्मा है जिनके रिवाडी पोस्टिंग है वो कल से या एज एटीम या निउप्ति कर दी जाएंगी और कल से मेंडरेड सब डिपो का कारेकरम विदिवत प्रूप से सुभारम हो जाएगा सभी बसे यही से चलेंगी तो मेंडर सब डिपो की बस मतलब यहां से चलेंगी तो मेंडर सब डिपो है लेकिन उसके और इसका जो पैशा था उन्होंने का कि जो सब डिपो तो का तो मतलब सुभारम कर दिया लेकिन उसके बाद में कई बार क्या होता है कि जैसे किसी तैसिल को सब डिविजन बना देते हैं लेकिन उसका भवन नहीं होता तो सरकार क्या करते हैं भी तब तक सब डिविजन के अधिकारियों को बढ़ा दो काम यहां स्टार्ट हो जाएगा और बहुन जो हना बहुन के लिए हम पैसा देंगे बढ़कर बाद में त्यार हो जाएगा तो उन्होंने कहा कि भी इसमें 14-14 करोड पर जो लागत आएगी वो बजट हम मन्जूर कर देंगे लेकिन आज से मतलब सब डिपो बढ़ चुक है सब डिपो का उन्होंने कहा कि कोई रोड़ा नहीं है सिर्फ बहुन का पैसा रिलीज किया जाएगा उसके बाद में जैसे ये शिक्ष्या मंतरी राम बिला हज़ी भी आ रगे और वो परिवेंद मंतरी जो थे वो भी मतलब नहीं रहे उस विवाग में उनको बाद में दुबारा से मतलब टिकट नहीं मिली अब आ जाता है मनुरलाल जैसे पार्ट टू का कारेकरम सरू हो जाता है 2019 के बाद में दुबारा से बाद बाद सरकार बन जाती है उसके बाद में इन्हों ने वरक सोब के जो सबाथ 6 करोड़ पे 60 करोड़ पे जो अनुमान इतलाक अथी वो पैसे रिलीज किये और वो रक्सोब जो हना मल बन कर त्यार हो गए और उसको भी बने हो ये मान के चलो कि दो साल गया स्पास हो गए लेकिन आप इस बात की चर्चा चल रही है कि वे सब डिपो का जो सुवारम कोई मंत्री करे या मुख्य मंत्री करे तो मैं एक बात करने चाहता हूं कि मुख्य मंत्री समयम अपने हाथ उसे तीन बार इसका सिलना सालडी कर चुके है और जब किसी संस्ता का सुवारम हो चुका है तो ये तो एक भाहन की ओपनिंग करनी है जो औरक्सोब का है और इसमें भी बताया जारा है कि यह जो जैसे इसमें टैंक होता है पैट्रोल पंप होता है सरकारी वहां होता है गाड़ियों में टेल डालने के लिए और गाड़ियों के वहां काम होता है तो कहरे हैं कि उसकी वज़े से लंबीता है जब कि ऐसी बात नहीं है कि अब सरकार न इन गाड़ियों में डलवाय जाता है, ऐसा नहीं है कि भी उसके वज़े से लंब बीता है, अब ये कह रहेंगी भी इसका जाजे सुवारम किया जाए, तो सुवारम तो मैं ये करना चाता हूं कि इसका 22 जुलाई 2019 को आलड़ी हो चुकिया है, और ये उन्होंने उससे किया थ लेकिन ये ऐसे कैसे हो गया कि भी उन्होंने सुवारम कर दिया, और आज भी अगर अंबोर्ड पढ़ेंगे तो सामाने वेस्टेंड मेंड़ गया है, आपने भी पढ़ा होगा, तो ये तो इसका मतलब तो ये हुआ कि सरकार सिर्फ गुमरा कर रही है, ये अब कैसे माने ज आजस यहां कि लोगों में बना हुआ है कि ये जो बिल्डिंग है, सब डिपो की है, और इसका सुवारम नहीं किया जा रहा है, लेकिन सब डिपो का सुवारम तो आलरी हो चुकए है, और उस समय के पर्वेंद मंतरी कर चुके है, लेकिन उसके बाद में कोई अक्सन नहीं ह प्रिंट करवाए गर नहीं सपिसल बसे चली और आज जो मांग करी जा रही है कि भी इसका जो उदगाटन करा जाए इसके स्टार्टिंग करे जाए तो यह ऐसा नहीं है और अब भी अगर उदगाटन करवाना है तो मैं एक बात करना चाहता हूं कि भी एक बार फिर करवा लो अब जो प्रिवैन मंतरी हैं मुलचन शर्मा वो रामबला सर्मा के समधिय हैं और वो यह मांद के चलो कि एक दो मेने में ऐकसर महनड़ उनके निवास्तान पराते हैं तो अब यह मामला क्यों अटका रख़्या है कि भी उनका सहम क Untersमधी जो प्रिवैन मंतरी है और पैसा भ वो एक मेंदर्ड की जनता को मतलब गुम्रा किया जा रहा है और लोगों को ये पता नहीं कि ये सब डिपो है या सामाने वेस्टेंड है लोगों में एक एस्वंजस पैदा करें खिर बार बार अकबारों में भी अगर पीछे से लेकर लास्ट कि आप अकबारों की कटिंग प होने मतलब जो मेरे कहने का तात्री है कि यहां के लोगों को सब डिपो के नाम से पिछले मलो 8-10 साल से सिर्फ गुम्रा किया जा रहा है तो ये सब मेहंदरगड में ही क्यों देखने को मिलता है कभी शड़क की बात आए तो शड़क नहीं है या फिर कुछ अन्य जो करना पड़ रहे पारान के क्यों को समय इसे समय पर कारे के सामने परशासंद के सामने ने रखेंगे तो क्या होता है कि जो आम बोटर है आम जन है उनको यह पता है नहीं चलता कि भी यह संस्ता है क्या इसमें टेकनिकल कमी रह क्या गई है इसकी ओपनिंग हो क्यों नहीं पारी है तो विपक्स इन चीज़ों को आम जन तक पहुँचाने में बताने में और समझाने में बिल्कुल नाकाम है कि भेत समय के मंतरी कि तो ठीक ही का है क्योंकि उस चीज़ को विपक समझा नहीं पोधारा अगर विपक समय-समय पर इन बातों को समझाल एक तब आमचर को हम पता चले कि भी यह सब्द μεतल आज्ब्तप्र स्वार्ओं ही उस सम्झा पाराई करेना करेकाल सम् justamente तो यह मैंने का मतलब यह कि पक्स विपक्स में दोनों में कमिया है और इसलिए नहीं तो विपक्स उजागर करना चाह रहा है और सतापक्स जो अपनी तरफ से जो ब्यान दे देता है उसी को मीडिया में चाप ले जाता है वही बात जो मान दी जाती है अभी जैसे आप दो तीन दिन पहले की बात है यहां के पूरो सिक्सिया मंतरी रामबिला सर्मा ने अकबार में एक न्यूज लगवाई पुराणी फोटो लगा कर वो मैंने फोटो सोसल मीडिया पर विडा ली थी कि कुछ दिन पहले दस मार्च को जब चैर राज़ों में बाजबा की सरकार बनी तो उन्होंने जो न मुख्यमंतरी को मिठाई खिलाई थी और उसी फोटो को कुछ दिन के बाद में अपडेट कर दिया गया कि आई-एमटी का जो ना बारा सो एकड़ में प्रावधान किया गया बजट में और उसके लिए सिक्सिया मंतरी ने मुख्यमंतरी का प्रिंट मीडिया में वो सारे अगबारों में खबर सबी अब लोग फिर अस्रेंजस में हो गए कि हाँ में तो आई-एमटी मिलेगी लेकिन पूरे बजट में आप टोटली बजट उस पर पढ़ो उस बजट में कहीं भी आई-एमटी का कोई जिगर नहीं है लेकिन विपक से जो यहां के पूरों के परतिनिदी हैं वह अपने तरफ से और रख देते हैं वहीं बात अगबार में चब जाती है और वहीं मेनड़ी के जनता सिविकार कर लगती है रहले के मुद्रे पर गोर करें तो कि जले काफी समय से यहां के राज्यनेता यहां के राज्यनधा यहीं भाय को सब्सक्राइब लोग बरगला रहे हैं उसमें क्या है कि IEMT का 24 फरवरी 2019 को जब इसका उदगाटन के पोस्ट लगे थे जब कि उदगाटन किसी संस्ता का जब उतता है जब बने करत्यार हो जाती है उसके भी वेरे पास परमान है लेकिन उस समय भी लोगों ने मान लिया कि भी हाँ मनोरलाल मुख्यमंत्री हैं और सम्व करने आ रहे थी कि IEMT खुड़ाना में नहीं बना रहे ये सिर्फ लोग सवचनाओं को देखते हुए और उसमें रामिला जी को ये लग रहा था कि लोग सवचनाओं उसको मीदवार बनाया जाएगा ये सिर्फ लोगाने का एक फरमला अपनाया था कि यहां IEMT बनाई जाएगी अब य तेन साल के दोर्ण क्या हुआ बार बार उसमें बियान बने जाते हैं लिए IEMT के बारे में डिrium चर्चा करी मनौर naid adan acee ने सदन में चर्चा करी वहां चर्चा करी तीन साल में किसी फी वजट में जो न इसका कोई प्रावदान नहीं और जब तक वजट में प्रावदान होते हैं जो मतलब कि जनता को नहीं बताए जाते हैं यहां तो शिरफ यह बता जाता है कि आई-मटी बनेगी जनता यह मान लेती कि भी आई-मटी एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और वो अगर बनेगा तो मैनेट के लोगों को बहुत ज़्यादा जो ना बेनिफिट होग तो अगर कोई सोसल वर्कर या ने कोई वैक्टी यह कहे कि भी नहीं बनेगा तो वो बात उस बात को कम तबज़ा जी जाती है लेकिन यह तो एक पर्तेक्स को पर्मान की ज़रूत नहीं है तीन साल में इस आई-मटी के कहीं कोई चर्चा नहीं हुई है अभी हाल फिल हाल विधाय के नंगल चोधरी अबयादो जी ने भी आई-मटी को 152 जो नेशनल हाईवे है 152D इसे जोडने की बात करिए देखो ऐसा है कि पुराणी एक देशी खुआ होता है बोलो गरीब की बहुत सब की बाभी ठीक है पुराणे बजरक कहते है तो में अंद्रिकट विदान सबा एक ऐसा चेतर है यहां मतलो कोई भी निता के याइंट्री मार देता है मतलो यहां मैं आपको बताओं कि पिछले मई में अपनी इस सड़क मारक की जब दादर नार नोर के गोशना होई तो उस समय कि मागबारों के कटिंग आपको दुखाऊं तो इतनी जदा हो जाएंगे उस समय उस सड़क बनी अब पिछे वी एक पोस्टर वार मेंड़ विदानसवा में वा था देखो मैं एक बात बताना चाहता हूं कि वेक्तिकत रूप से मैं अवेशिंग का विरूद नहीं हूं उन्होंने अपनी विदानसवा में खूब काम करवाई हैं खूब अच्छे विदायक है लेकिन मेंड़ के साथ वो भी समय समय पर मजा करते रहते हैं चाहे वो सड़क की बात हो चाहे आई-म्टी की बात हो चाहे नहरों की बात हो वो एक ऐसा ब्यान वहां से रिलीज कर देते हैं कि उससे मेंड़ की जन्ता को ये लगने लगे ता है भी ठीक राम्पला ची जूट बोल बोल आवे सिंग बुल वजूट नहीं बोलता होगा अब मैं एक बात पूछना चाहता हूँ कि आवे सिंग ने इस सड़क मारक को क्यों सुटवाया ये सड़क मारक जब कैंसल हुआ तो मंदोला से लेकर राय मिलिक पूर तक कैंसल हुआ अगर आवे सिंग चाहते तो उन्ह नितिन गड़करी को रखते और आज वो सड़क बनकर त्यार हो जाती अब पिछली एक साल से उन्होंने फिर मजाग बना रख्या इसी सड़क को कि वो वहां से एक ब्यान रिलिज्ज करते हैं उस ब्यान को कोपी पेस्ट करके जो हमारे वर्तमान और पूर के जो परतिनी द करते हैं तो अपनी विदानसा में इतने काम करवा सकते हैं तो यहां भी करवा लेते हैं वो तो एक क्या करते हैं कि भी वह यहां के लोगों को अपने परतियाकर्शन करने के लिए इस परकार का ब्यान डालते हैं कि भी मैं जो ना इसको आईम्टी को यहां से लिंक करवा द झाल दे ता.